हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में मैं आपको Microsoft Word में फिर से कोई important tips and tricks के बारे में बताऊंगी जो कि आपके लिए बहुत ही useful होंगी। ठीक है, मैं कुछ यहाँ से डिफ़ॉल्ट टेक्स्ट ले आती हूँ, equals to rand, parenthesis open and close and enter. ठीक है, मैं इसका साइज़ थोड़ा बड़ा कर देती हूँ। ठीक है, अच्छा, अब जिस तरह मेरे पास ये टेक्स्ट लिखा हुआ है, मैं चाह रही हूँ ये टेक्स्ट मेरे पास ऑडियो फॉर्म में आए, मीन कि ये सारा स्पीक हो, Microsoft Word हमें स्पीक भी करके दे सकता है। तो वो किस तरह होगा, मैं यहाँ पे आ जाऊंगी customize quick access tool bar पे, ये मोस्टली ऊपर होता है, मैंने इसको इधर सेट किया हुआ है। ठीक है, आप इसको क्लिक करेंगे, यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन होता है मोर कमांड्स का, आपने उससे क्लिक किया, फिर ये हमारे पास जो इधर ऑप्शन आ रहा है पॉपुलर कमांड्स का, आपने उसको क्लिक किया, वहां से आप लोग आ जाएंगे ऑल कमांड्स पे। ठीक है, फिर यहाँ से आप लोग इसे ड्रैग करते जाएं, नीचे जाएं जाएं, एक ऑप्शन आएगा हमारे पास स्पीक का, हमने उसको सिलेक्ट करना है। ठीक है, अब मैं ज़रा फाइंड कर लेती हूँ, ये रहा स्पीक का। ठीक है, इसे मैंने सिलेक्ट किया, मेरे पास यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है ऐड का, मैंने स्पीक को सिलेक्ट किया और यहाँ से मैंने किया ऐड, तो ये देखिए मेरे पास यहाँ पे ऐड हो गया और मैं यहाँ से इसको ओके कर दूंगी। ठीक है, तो ये मेरे पास यहाँ पे आ चुका है। क्या लिखा आ रहा है, स्पीक सिलेक्टेड टेक्स्ट, यानी मुझे इस टेक्स्ट को सिलेक्ट पहले करना है, उसके बाद उससे मैं क्लिक करूंगी। अब मैं इसे क्लिक करती हूँ।
Video provides a powerful way to help you prove your point. When you click online video, you can paste in the embed code for the video you want to add. You can also type a keyword to search online for the video that best fits your document. Video.
ठीक है, ये इस तरह से हम लोग अपने टेक्स्ट को स्पीक भी करवा सकते हैं। ये आपके लिए एक टिप हो गई। ठीक है, अब अगर आप इसे डिलीट करना चाहें तो उसके लिए आप लोग क्या करेंगे, आप लोग अगेन इसी पे आएंगे, क्विक एक्सेस टूल बार पे आएंगे। ठीक है, और यहाँ पे आप लोग मोर कमांड्स पे आएंगे। तो ये देखिए यहाँ पे हमने उसको ऐड किया था। मैं जब इस पे क्लिक करूंगी तो मेरे पास ये रिमूव का ऑप्शन एक्टिव हो गया। मैं इसको क्लिक करके ओके कर दूंगी तो ये देखिए यहाँ से मेरे पास वो रिमूव हो गया। ठीक है, उसके अलावा अगर आप लोग MS Word को PDF में कन्वर्ट करना चाहें, वैसे मैंने एक उसकी वीडियो बनाई थी कि आप लोग किस वेबसाइट के ज़रिए आप उसको कन्वर्ट कर सकते हैं, मीन के कोई भी फाइल कन्वर्जन आप कर सकते हैं, बट आप MS Word में ही रह के अगर करना चाहें तो आप किस तरह से करेंगे, आप लोग इधर फाइल फाइल पे आएंगे, यहाँ से आप लोग आएंगे सेव एज पे। ठीक है, जहाँ पे भी आपने सेव करना है उधर आप करेंगे। फॉर एग्जांपल मैं डेस्कटॉप पे करती हूँ और इसको नेम दे देती हूँ MsWordTrick, ठीक है, ये मैंने इसको नेम दिया। और ये जो मेरे पास सेव एज टाइप, ठीक है, ये अभी बाय डिफॉल्ट जो हमारे पास सेट हुआ होता है वो Word डॉक्यूमेंट होता है। मैं यहाँ पे जब क्लिक करूंगी तो मेरे पास डिफरेंट ऑप्शन आ रहे होते हैं। यहाँ से मैं ये PDF को क्लिक कर दूंगी और इसे कर दूंगी सेव। ये देखिए MsWordTrick के नाम से इसे मैंने किया सेव। अब मैं इसको देख लेती हूँ, ये देखें मेरे पास आ रहा है, ये PDF में आ रहा है। मैं आपको वहां से भी दिखा देती हूँ, इसको मैं कर लेती हूँ। ये देखें MsWordTrick, ये देखें मेरे पास ये PDF में इस तरीके से आ गया। तो ये आप लोगों के लिए एक और ट्रिक होगा। अब से पहले हम एम एस एक्सेल में तो Table में कैलकुलेशन करते आए हैं। अब हमने अगर MsWord में हमारे पास Table हो और उसमें कोई रिकॉर्ड हो तो उसमें हम कैलकुलेशन कैसे करेंगे। तो ये मैंने एक छोटा सा Table क्रिएट किया, यहाँ पे मैं कुछ वैसी रैंडम सी अमाउंट लिख देती हूँ, सिंपल से लिख देती हूँ, ठीक है, ठीक है, ये मैंने कुछ इसी तरह से लिख दिया। अब मैं चाह रही हूँ कि मेरे पास इनका प्रोडक्ट आ जाए, ठीक है, ये Table का बना हुआ है। अब ये Table का जो लेआउट का ऑप्शन आ रहा है मैंने उसमें जाना है। यहाँ पे मेरे पास फार्मूला का ऑप्शन है, ये मेरे पास जैसे ही उसको क्लिक किया तो ये मेरे पास एक डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा, ठीक है। अब जो यहाँ पे बाय डिफॉल्ट आ रहा होता है वो सम का फार्मूला लिखा आ रहा होता है, ठीक है। ये खुद ही आपको लोकेशन जहाँ पे आपने सेलेक्ट किया होता है खुद ही बता देता है कि आपने इस लोकेशन पे सम करना है या जो भी करना है। देखिए अब मैं मुझे क्योंकि मैं चाह रही हूँ मल्टीप्लाई करूँ, मैं ये सम का फार्मूला रिमूव कर देती हूँ। इक्वल्स टू का साइन जैसे हम एम एस एक्सेल में रहने देते थे यहाँ पे भी रहने देंगे। अब यहाँ पे जो मेरे पास ऑप्शन आ रहा है पेस्ट फंक्शंस, उसको मैंने क्लिक किया। यहाँ पे मैं सिलेक्ट करूंगी प्रोडक्ट को क्योंकि मुझे मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। और ये जो पेरेंथेसिस है उसके अंदर मैं लिख दूंगी लेफ्ट, क्योंकि लेफ्ट साइड पे कर रही हूँ मैंने, क्योंकि फार्मूला चेंज किया। मैं यहाँ से किया ओके, तो फाइव सिक्स आर कितना होता है थर्टी, इसने मुझे वही दे दिया। अब मैं क्या करूंगी, इसको सिंपल करूंगी कॉपी, कंट्रोल सी कॉपी, इन दोनों को सिलेक्ट करके इधर मैंने कर दिया कंट्रोल वी, ठीक है। अब मैं क्या करूंगी, इसको मैं एफ नाइन दबा दूंगी सारे को सिलेक्ट करके, तो ये अपडेट हो जाएगा। तो ये देखिए मैंने इस इसको सिलेक्ट करके एफ नाइन प्रेस किया तो ये देखिए मेरे पास अपडेट होके आ गया, ठीक है। अब मैं ज़रा यहाँ पे इंसर्ट कर लेती हूँ थोड़ा सा Table में। अब मैं आपको टोटल भी एक करके दिखा देती हूँ, ठीक है। अब मैं चाह रही हूँ मेरे पास इस सब का जो है ना टोटल आ जाए, तो मैं यहाँ पे सिलेक्ट करूंगी, ठीक है। अगेन मैं इधर लेआउट में फार्मूला में आई, यहाँ पे जो मेरे पास अब ये देखें फार्मूला आ रहा है सम जो है अबव, मैं इसको ओके कर देती हूँ तो ये देखिए इसने मुझे इसका सम करके दे दिया। इसी तरह अगर आप यहाँ पे कहीं पे कुछ चेंज करते हैं, मैं यहाँ पे लेट्स सपोज लिख देती हूँ फोर। तो ये मैं जब अगेन इधर से F9 को इसको सिलेक्ट करके प्रेस करूँगी तो, तो ये देखिए ये भी मेरे पास चेंज हो गया। आपने सिंपल क्या करना है, जब भी कोई चेंजिंग करनी है उसके बाद आपने जिस जगह पे चेंजिंग आनी है उसको आपने सेलेक्ट करके कीबोर्ड से F9 को प्रेस करना है, तो वो अपडेट हो जाएगा। मीन कि जिस तरह हम एक्सेल में भी करते थे, हम तो उसमें जस्ट साइड पे क्लिक करते थे तो हो जाता था। यहाँ पे ज़रा आपको एक शॉर्टकट की का यूज़ करना है F9 का। ये आपके पास होगी थर्ड ट्रिक। फोर्थ ट्रिक में मैं आपको MS Word में ऑटो करेक्ट फंक्शन का एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट बताती हूँ। फॉर एग्जांपल, अब जिस तरह मेरे चैनल का नेम है LearnAndFunWithMunaza, मैं उसकी शॉर्ट फॉर्म लिखूँ तो मेरे पास पूरा लिखा आ जाए। तो वो आप किस तरह करेंगे, आप लोग यहाँ पे फाइल में जाएंगे, यहाँ पे ऑप्शंस का ऑप्शन है उस पर जाएंगे, यहाँ पे प्रूविंग का है इस पे आप आएंगे, इधर ऑटो करेक्ट ऑप्शंस पे आप लोग आएंगे, ठीक है। यहाँ पे आप शॉर्ट फॉर्म दे देंगे LearnAndFunWithMunaza, मीन के जितने भी वर्ड्स हैं उन सबके मैंने फर्स्ट फर्स्ट Word दे दिए, ठीक है। या फिर मैं और भी शॉर्ट कर लेती हूँ, LFM यानी LearnAndFunWithMunaza। इधर अब मैं फुल लिख लेती हूँ, LearnAndFunWithMunaza, ठीक है। और यहाँ से ये देखें आपने जो शॉर्ट फॉर्म बनाई वो, और वो शॉर्ट फॉर्म जब आप लिखें तो क्या आए, ठीक है। ये जिस तरह हमारे पास ऑटो करेक्ट के इधर ऑप्शन आ रहे हैं कि हम पेरेंथेसिस में सी लिखते थे तो इस तरह से आ जाता था, पेरेंथेसिस में TM लिखते थे तो वो, वो ट्रेडमार्क का आ जाता था। अब मैं चाह रही हूँ जब भी मैं LFM लिखूँ तो वो मेरे चैनल का फुल नेम लिखा आ जाए, LearnAndFunWithMunaza। तो ये मैंने यहाँ पे लिखा और मैं यहाँ से इसको कर दिया ऐड और मैंने इसको किया ओके, ठीक है। यहाँ से भी ओके कर दिया। अब मैं लिखती हूँ LFM और इससे मैंने कर दिया एंटर। तो ये देखिए LearnAndFunWithMunaza। इस तरह से आप अपने तौर पे चाहें कोई आप ऑर्गेनाइजेशन में काम करते कोई एक एब्रीवेशन की फॉर्म आपको लंबी सी है, बार बार लिखनी पड़ती है, तो आप इस तरह से शॉर्ट में उसको बना के यूज़ कर सकते हैं, आपका टाइम भी इससे सेव होगा। फिफ्थ ट्रिक में हम MS Word में रहते हुए पिक्चर की बैकग्राउंड इमेज रिमूव करेंगे। क्या किस तरह से करेंगे, मैं इंसर्ट में आ गई, पिक्चर में आ गई, यहाँ से मैं कोई पिक्चर ले लेती हूँ, मैं ये वाली पिक्चर ले लेती हूँ, मैंने इधर से इंसर्ट किया, ठीक है। इसके मैं थोड़े साइज़ को बड़ा कर लेती हूँ। ये पिक्चर आ गई, मैंने इसे क्लिक किया। अब ये देखें जैसे ही पिक्चर आई तो ये फॉर्मेट में ऑप्शन हमारे पास साइड पे ही आ रहा होता है remove background, मैंने इसे किया क्लिक, ठीक है। तो अब ये मुझे यहाँ पे ये जो इसने पर्पल सा एरिया कर दिया है, ये उस एरिया को जो है मुझे अब रिमूव करके देगा। तो अब मुझे इसमें थोड़ी एडजस्टमेंट करनी है। सबसे पहले तो मैं इसके साइज़ को थोड़ा बड़ा कर लेती हूँ कि जिसमें ये पूरा कवर हो जाए, ठीक है। ये हो गया। अब मैं क्या करूँगी, यहाँ पे मेरे पास ऑप्शन आ रहा है मार्क एरिया टू कीप, यानी जिस एरिया को आप चाहते हैं कि रहे उसको आप मार्क कर दें। फॉर एग्जांपल मैं इसको चाहती हूँ तो मैं इसे क्लिक करके कर दूंगी मार्क एरिया टू रिमूव।
ठीक है। अब ये देखें जिस तरह इस एरिया पे भी इसकी शर्ट के इधर कलर पे भी पर्पल सा आ रहा है और मैं चाहती हूँ कि ये रहे, तो मैं यहाँ से क्या करूँगी, मार्क एरिया टू कीप, मैंने वो किया और मैंने इस पे सिर्फ पेंसिल मूव कर दी, ठीक है, ये हो गया। अब क्या करूँगी, मैं यहाँ से कीप चेंजेस कर दूंगी, तो ये देखें इसकी BackgroundRemove होगी हमारे पास और कितनी परफेक्टली रिमूव हुई। मीन के आप MS Word में भी पिक्चर की बैकग्राउंड को इस तरीके से रिमूव कर सकते हैं। होप सो आपको ये five tricks specially BackgroundRemove की ट्रिक बहुत पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर लाजमी कीजिए और इंटरेस्टिंग वीडियोस चाहते हैं तो मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिए और वॉच करना मत भूलिएगा। Thank you.